भारत अगर चाहे तो आप अगनी पाँच बैलेस्टिक मिसाईल से 7000 किलोमीटर दूर इस्थित दुश्मन का भी सफाया कर सकता है। रक्षान संधान और विकास संगठन यानी DRDO ने एटमी सक्षम अगनी पाँच मिसाईल का वजन घटा कर इसकी शमता को बढ़ाने में सफलता हसिल की है। इस मिसाईल में इस पाद की जगा कंपोजिट मैटेरियल का इस्तमाल किया है। एटमी सक्षम अगनी पाँच बैलिस्टिक मिसाईल का गुरुवार सफल परिक्षण हुआ था। जिसमें इसने अपनी शमता 5400 किलो मीटर दूर इस्तित लक्ष को सफलता पूर्वक भेदा था। डियारडियों के सूत्रों ने बताया कि मिसाईल का वजन 20% से अधिक तक घटा है जिसके चलते अब इसकी मारक शमता 7000 किलो मीटर हो गई है। भारत में एटमी हतियार कारकम मुख्य रूप से चीन और पाकिस्तान समय उसके अन्य विरोधियों के खिलाव प्रतिरोध के लिए है क्योंकि भारत नो फर्स्ट यूज पॉल्सी का पालन करता है और कभी भी पहले बार नहीं करता है। इससे पहले परमाडू संपन बैलेस्टिक मिसाईल अगनी पाँच का परिछड सफलता पूर्वक किया गया था। इस मिसाईल बे तीन स्टेज में संचालित होने वाला सॉलिट फ्यूर इंजन लगाया गया है। अगनी पाँच मिसाईल 5000 किलो मीटर तक सटीक मार करने की शमता रखती है। ओडिशा के बाला सोर तर्डिस्तित अब्दुलकलाम परिछड के इंद पर ये परिछड किया गया। वही इस मिसाईल की जदवे चीन के कई शहर हैं। रक्षा विशेशग्यों की माने तो ये मिसाईल बीजिंग, शंगाई, गौंग जाओ और हॉंग कॉंग समेथ पूरे चीन को निशाना बनाने में सक्षम है। अगनी पाँच अपनी शंकला में सबसे आधोनी खतियार है। इसमें नोवेहन के लिए नविंतम प्रधोगी किया है। परमाडू सामकरी ले जाने की इसकी शमता दूसरी मिसाईल ब्रणालियों से कही जदा है। अंतर महाडवी पी ये बैलिस्टिक मिसाईल प्रणाली बहुत कम देशों के पास है जिसमें पाकिस्तान शामिल नहीं है। इसमें अमेरिकाद, चीन, रूस, फ्रांस और उत्तर कोरिया शामिल है। आपको उता देगी भारत के पास पहले से ही 700 किलो मीटर वाली अगनी एक, 2000 किलो मीटर वाली अगनी दो, 200 किलो मीटर से 300 किलो मीटर की रेंज वाली अगनी तीन मिसाईले हैं। इन्हें पाकिस्तान के खिलाव बनाई गई रणनीती की तहद तैयार किया गया है। वही अगनी चार और अगनी पाँच को चीन को ध्यान में रखते हुए तयार किया गया है। सरकार ये चाहती है कि परमाडू हतियार ले जाने में सक्षम अगनी पाँच मिसाइल की रेंज को बढ़ा कर 7000 किलो मीटर से जादा किया जाए। इसलिए DRDO ने इस मिसाइल पर फिर से काम किया। अब ये मिसाइल अपनी रेंज हासिल कर सकती है। उमीद है कि अगनी सीरीज की बाकी मिसाइलों के साथ भी यही किया जाएगा। आपको बता दे कि अगनी तीन का वजन 40 टन है लेकिन बाद 3000 किलो मीटर टक स्ट्राइक कर सकती है। अगनी चार मिसाइल सिर्फ 20 टन की है। वो ज्यादा रेंज कवर करती है। मिसाइलों की बड़ी हुई रेंज का फाइदा देश की स्ट्राइजिक फोर्सेस कमांड को मिलता है क्योंकि उनके पास ज्यादा रेंज और ताकत की विविंता होती है। भारत का नीकलियर वेपन प्रोग्राम सिर्फ डेटेरेंस की है। यानि पहला हम नहीं करेंगे लेकिन हुआ तो छोड़ेंगे नहीं। वीडियो रैस्क अमरुजाला.com डाउनलोड करें अमरुजाला है और पाएं खबरें लगातार।